Skill development for green economy. अब आप बोलिए कि आपका माइक्रोवेव, चलिए आप माइक्रोवेव नहीं बाइक कह लेते हैं, माइक्रोवेव सबके घर में नहीं होगा, तो बाइक खराब हो गई या स्कूटर खराब हो गई, साइकिल खराब हो गई, तो आप क्या करते हैं? आप खुद ठीक कर सकते हैं? मैं नहीं मानता, कुछ लोग कर सकते होंगे, लेकिन आपको सीधा मिस्त्री के पास जाना पड़ता है, या माइक्रोवेव के लिए आपको सैमसंग या एलजी वाले को फोन करता है, सर वो माइक्रोवेव गर्म करना बंद कर दिया, सर आ जाइए, ये तो करते हैं। तो आपको एक आदमी चाहिए जिसके पास ये स्किल हो, वही तो ठीक करेगा। तो जब हम हरित अर्थव्यवस्था की बात करते हैं तो हमारे पास क्या होना चाहिए? हमारे पास वो लोग होने चाहिए जो जिनका जिनके पास ये स्किल हो। अगर आप कहें सोलार कुकर कैसे चलता है, कौन कौन बता पाएगा? विंडमिल इंस्टॉल करनी है, कौन कर पाएगा? तो हिंदुस्तान के पास जो आज चैलेंज है या फिर किसी भी देश के पास जो चैलेंज है वो ये है कि जो फूड है, खाना, सबसे पहली बात खाना, उसके बाद पानी वाटर, उसके बाद जितने भी गुड्स एंड सर्विसेज है एसेंशियल हमारी ग्रोइंग पॉपुलेशन को देना है। हम हमारा मेन एम क्या है कि भाई पहले तो पॉवर्टी को या फिर गरीबी को खत्म करें, और साथ में हम ये भी देखें कि भाई सतत विकास की प्रक्रिया हो, यानी कि आगे के लिए भी हमारे पास रिसोर्सेज रहे। तो जरूरी यह हो जाता है कि हमको ग्रीन जॉब्स बनाने पड़ेंगे। और ग्रीन जॉब्स क्यों है? क्योंकि हम जिस तरीके से सोच रहे हैं कि अनसस्टेनेबल ये ग्रोथ या अनसस्टेनेबल डेवलपमेंट से हम sustainable development की तरफ जाना चाह रहे हैं, यानी हम ये चाह रहे हैं कि भाई ऐसे ऐसी जगह जाएं, अभी हम सब सब अपना भी नुकसान कर रहे हैं और पूरे प्रकृति का नुकसान कर रहे हैं। हमको ऐसी जगह जाना है, ऐसे इकोनॉमी में जाना है जो सबके लिए अच्छा हो। तो यहां पर मैं ग्रीन जॉब की बात करूंगा। ग्रीन जॉब ये हो सकता है कि भाई कहीं भी यूज हो सकता है, चाहे गवर्नमेंट में हो, चाहे एजुकेशन में हो, चाहे ऑर्गेनाइजेशन में हो, ग्रीन जॉब हर जगह है। ग्रीन जॉब की कुछ रिक्वायरमेंट होती है, जैसे पहले मैं आपको ये चित्र के बारे में बाद में बताऊंगा। पहले आप समझ लीजिए कि एक फार्मर, क्योंकि देखिए रोटी के बगैर तो हमारा काम नहीं चलता, हम किसानों के बगैर तो नहीं रह सकते। तो साहब ये एक, एक फार्मर है। अब इनको अगर बताया जाए तो अपना ट्रेडिशनल खेती कर रहे हैं, जिस तरीके से खेती करते चले आ रहे हैं वो कर रहे हैं, इनके पास वही स्किल है, या फिर इन्होंने ना तो पढ़ाई लिखाई की है, अगर पढ़ाई लिखाई की भी है तो फिर ये अच्छी तरह जानते हैं कैसे करना, क्योंकि जो नहीं पढ़ाई लिखाई किए होते हैं वो ज्यादा अच्छे से जानते हैं। लेकिन चक्कर ये है कि हमको इनको समझाना है कि भाई जो green economy है आपको ये करना, ये करना, ये करना है, तो इनकी स्किल बढ़ानी पड़ेगी कि नहीं बढ़ानी पड़ेगी। अब यहां पर इस चित्र को देखिए, यहां पर एक साहब दिख रहे हैं आपको। ये जो साहब हैं ये कौन है? ये आपके ग्रीन टेक्नीशियन है, या इनको ग्रीन इंजीनियर कह लीजिए। इनके पास ये स्किल है, इनके पास ये नॉलेज है कि कैसे सोलार पैनल को ये रख पा रहे हैं, डिजाइन कर पा रहे हैं, इनको इंस्टॉल कर पा रहे हैं, मेंटेन कर पा रहे हैं, सारा काम सोलार पैनल का ये जानते हैं। तो ये ग्रीन जॉब है इनके लिए, ये इस नौकरी पे है और साथ में ये green economy में अपना रोल निभा रहे हैं। क्लियर हो गया? green economy के लिए Skill Development या ग्रीन जॉब क्यों जरूरी है?